चलिए आगे बढ़ते हैं को और कॉलर हमारे साथ हैं टाइनी चंदा है कॉलकता से टाइनी बहुत-बहुत स्वागत है आपका पूछे क्या सवाल है एक्सपर्ट से पूछे क्या सब्सक्राइब कुछ पेंडिंग है आपके प्रिमियम्स आपने पे नहीं करें चलिए पिछले तीन प्रिमियम्स यानि के लगबग डेर साल हो चुका है बीनु इन्होंने हर सिक्स मंट्स में हाफ यरली इनके प्रिमियम्स चाहते हैं जो अमाउंट पेंडिंग इन्होंने बताया है अठारा हजार रुपे है छे हजार प्रतिम शमाई में यह जमा करती थी फिलाल इनका सवाली है कि क्या इस बकाया रुकम को चुकाना इनके लिए ठीक रहेगा या फिर यह अमाउंट जो एक्चली कैल्कुलेट किया जाए तो 1,000 रुपीज पर मन्त बन रहा है इसे कोई S.I.P करें तो जादा बेनेफिशल रहेगा इस पॉलिसी की बारे में आप ठीनी जी आप यह पॉलिसी सरेंडर कर सकते हैं और सरेंडर पांच साल के बाद करिए और आपका जो टाइम है वो सेप्टेंबर 2013 में कंप्लीट हो रहा है तो उसके बाद ही आप सरेंडर कीजिए तो आपको कोई सरेंडर चार्जे भी नहीं पड़ेंगे और आपको इसमें इसका फंड वैल्यू मिल जाएगा जी और रही बात आगे निवेश की आप अपने रिटायर्मेंट कॉर्पस बिल्ड करना चाहती है और आप अभी यंग है और आपका रिटायर्मेंट का स्पैन भी काफी लंबा है 30 यह के करीब है तो आप 90 परसंट अपना इंवेस्टमे इक्विटी में करें किसी एक्विटी मूचल फंड के साथ जाए और 10 परसंट बेक्ट में करें जैसे की पीपीएफ में तो टाइनी आप अगर पीचर्स पीस के देखिंगी लाइफ टाइम सूपर पेंशन प्लान जो आपने लिया हुआ है फिलाल यह विद्डौन प्लान ह यह अब बाजार में मौझूद नहीं है आपके वैसे भी सेटेंबर इस साल आपके के पांध साल पूरे हो रहे है आप इसको सेरेंडर कर सकते हैं टेबल के थे चृटी एक तरू बहां आपको सरेंडर करते हैं 96% off 98% 24 वैलियो मिले यह पिलाल जो भी आपकी फंड वैलियू उसके एकॉर्डिंग आपको चार्जेस मिल जाएंगे फिलाल जादा चार्जेस कटेंगे नहीं आपके क्योंकि पांसाल आपके पूरे हो चेके तो पिछले अमाउंट को आप इसमें निवेश करने से बैतर है कि आप म्यूच्वल फंड की तरफ रुप करें साथी कुछ हिसा पीपीएफ में भी निवेश कर सकती है टाक सेविंग का भी उससे आपको फायदा मिलेगा चले फिलाल रुकेंगे एक ब्रेक के लिए